कि आपके partner ने आपको no contact दे दिया है या फिर minimum contact में हो on and off में रहता है आपका रिष्टा जब आपके partner का मन करता है तब आपसे बात होती है जब नहीं करता है तो नहीं होती है सो चलिए जाने की कोशिश करते हैं आज इन कार्स के चुरू क्या चल रहा है उनके मन में क्या है बेचैनी क्या है डाउट्स सो चलिए शुरू करते हैं इस वीडियो को सो नमस्ते दोस्तों मैं रित्तो भारतवाज वील ओफॉट्शन टारटूवा नाइन जीरो से मेरे इस चानल पर आप सभी का बहुत-बहुत स्वागत करती हूँ आशा करती हूँ आप सब लोग पॉजिटिव होंगे खोश होंगे और अपनी लाइफ में आगे बढ़ रहे होंगे सो मैं शफलिंग स्टार्ट करूँ उससे पहले आप सभी लोगों से एक रिक्वेस्ट है कि आप लोग comment box में जरूर लिखेगा आपकी wishes क्या है आपकी manifestations क्या है आप क्या चाहते हैं आपकी life में क्योंकि जब आप लिखते हैं और हम उसको read करते हैं तो कहीं न कहीं वो चीजे prayers में चली जाती है और अगर आप लोग tarot channel के लिए नए हैं तो आपको मैं बता दूँ कि cards के अंदर energies होती हैं और energies के साथ connection बनाना जरूरी होता है तो connection बनाने के लिए सबसे पहले तो positive हो जाएए दिमाग को बिलकुँ शान्त कर लिजे और जिस भी person के बारे में सोच करके आप इस वीडियो को देख रहे हैं उनका नाम अपने मन में तीन बार repeat कीजिए और उनका image अपने दिमाग में रख लीजे और cards के साथ connect हो जाएए तो यह general collective timeliness reading होती है क्योंकि यह general reading है तो यह सब भी के लिए होती है जितना part आपके साथ resonate करेगा उतना रखना है बाकी का छोड़ देना है और अगर आप लोग अपनी personal readings book करवाना चाहते हैं तो screen पे दिये हुए number पे whatsapp कीजिएगा phone calls please मत कीजिएगा क्योंकि हर जगह से इतने calls आते हैं कि attend नहीं कर सकते हैं सो whatsapp कीजिएगा आपको reply जरूर मिलेगा description box में whatsapp group का link भी दिया हुआ है उसको आप join करके वहां से भी आप अपनी readings book करवा सकते हैं लेकिन आपको ध्यान ये रखना है कि personal sessions, personal readings paid होती हैं, chargeable होती हैं तो आप तब हमें महाँ पर messages कीजिएगा सो चलिए, gender bias reading नहीं है आप जिस भी gender के हैं आप देख सकते हैं आपके partner जिस भी gender के हैं आप देख सकते हैं और all sign reading है, सारे ही sign वालों के लिए ये reading होती है सो चलिए, आपके partner के energies को check करते हैं क्या आ रही है आपके partner के energies okay, फिट check करेंगे क्या कुछ हो रहा है उनके मन में क्या कुछ करते हुए दिखाई दे रहे हैं प्लीज वियर्स को बताइए क्या है इनके पार्टनर के मन में क्या सोच रहे हैं वो अभी फर्स कार्ड निकाल लेते हैं ओके, फर्स कार्ड आया है 10 of Sword का कार्ड Gemini, Libra, Aquarius Smithundula कुम राशी आई है सबसे पहले ही यहां पर Sword आग चुका है फिर से Sword 4 of Sword आया है ओके, फाइन the Star बहुत ही प्रोमिनेटली आगई है Aquarius कुम राशी 5 of Wand, Aries, Leo, Sagittarius Mesh Singh, Dhanu राशी Ace of Wand 8 of Sword Okay, Wands and Swords आ रहे है 3 of Sword King of Wand 7 of Cups Cancer, Pisces, Scorpio, Curcumene, Vrshik Rashi 3 of Pentacles 9 of Wand एक कार्ड और लेते हैं High Priestess राशीया सारी यहां पर आचुकी है देखें, क्या हो रहा है यहां पर कि आपके पार्टनर है न यहां आपके पार्टनर की लाइफ में क्या चल रहा है कि इनकी लाइफ में अभी जिस भी situation में यह है सबसे पहली बात तो यह कि मुझे यहां पर थर्ड पार्टी सिचुवेशन कई लोगों की लाइफ में दिखाई दे रही है ठीक है या तो आपने किया है या आपके पार्टनर ने किया है तो कुछ इस तरह की एनरजीज भी यहां मुझे दिखाई दे रही है और आपके पार्टनर की लाइफ में थर्ड पार्टी सिचुवेशन बनी हुई है और मीटिंग्स भी होती रहती है हो सकता है आपको छोड़ करके थर्ड पार्टी के पास हो इस तरीकी की सिचुवेशन आप लोगों में से कई लोगों की लाइफ में मुझे दिखाई दे रही है लेकिन एक चीज सबसे जादा इंपोर्टन यहां क्या दिखाई दे रहा है कि आपके पार्टनर जहां भी है जिस भी सिचुवेशन में है अभी बहुत तकलीफ में है काफी जादा दुख हो रहा है उनका हार्ट ब्रेक हो रहा है उनको धोका मिल रहा है ठीक है? बहुत जादा परिशानी चल रही है अभी इनकी लाइफ के अंदर और यहां पर आपके पार्टनर को अभी फिलहाल यह चीजे भूगत नहीं पढ़ रही है क्योंकि जिस भी सिचुवेशन में यह अभी है जहां पर भी यह अभी है बहुत सारी चीजे इनकी लाइफ में एक साथ चल रही है सबसे इंपोर्टन क्या चल रहा है इनके लाइफ में चल रहे हैं भी बहुत जादा कलेश और बहुत जादा जगडे बहुत जादा जगडे चल रहे है और आपके पार्टनर को यह सब कुछ भुगतना पढ़ रहा है क्योंकि उनको अभी ऐसास हो रहा है कि यह और कुछ नहीं सिर्फ और सिर्फ कर्मों का भुगतन है जो इनोंने कर्म किये हैं वो ही इने भुगतने पढ़ रहे हैं इस चीज का एसास आपके पार्टनर को यहाँ पर होता हुआ मुझे बहुत प्रॉमिनेटली दिखाई दे रहा है आपके पार्टनर कहीं न कहीं इस सिचुवेशन में अभी फस्य हुए है कि एक तो जगड़े हो रहा है शान्ती है नहीं ठीक है बहुत कुछ सुनने को मिलता है बहुत कुछ चीजे सामने वाला बोल देता है लेकिन आपके पार्टनर अभी शान्ती से खड़े हुए हैं बहुत जादा कुछ अभी बोलते नहीं है जवाब नहीं देते हैं और सामने वाला इसी चीज़ का फायदा उठाते जा रहा है और जबरदस्ती आपके पार्टनर को इन्वो करने की कोशिश करती है या करता है जब भी धरद पार्टी ये सिच्वेशन क्रियेट करती है तो कहीं न कहीं आपके पार्टनर जगड़ा करने के लिए मजबूर हो जाते हैं और काफी एक्स्टेंड तक चला जाता है जगड़ा बहुत एक्स्टेंड तक चला जाता है है ना एक दूसरे को इतनी बाते सुनाने लग जाते हैं कि बस ऐसा लगता है कि कान से दुआ ही निकल जाएगा तो काफी कुछ चीजें आपके पार्टनर की लाइफ में यहां ऐसी चल रही हैं जो होनी चाहिए थे पॉजिटिव लेकिन हो रही है नेगिटिव ओके यहां पर एक चीज यह भी दिखाई दे रही है कि जो यह थोर्ड पार्टि है इसने काफी कुछ यहां पर manipulation की हुए है काफी कुछ जूट आपके पार्टनर से बोले हुए हैं काफी कुछ चुपाया हुआ है आपके पार्टनर से इसने पेले नहीं समझ में आ रहा था आपकी partner को लेके अप दीरे दीरे करके उनकोछीज़े समझ में आती जा रही हैं अब उनको ये समझ में आ रहा है कि अगर आपने इतना struggle किया है आपके life में इतना जादा struggle रहा है इतनी problems आपके life में इनकी वज़े से आई है तो आप कहीं न कहीं इनको उसका भुगतान करना पड़ रहा है आपके एक एक आसुओं का जो एक result है वो इनको यहां पर भुगतना पड़ रहा है, तो काफी कुछ डिस्टर्ब मुझे अभी यहां पर लग रहे हैं, काफी कुछ तकलीफ में मुझे यहां पर लग रहे हैं, अग्चली प्रब्लम क्या है कि जो भी थर्ड पार्टी है, उस थर्ड पार्टी की लाइफ में उसको बहुत इसकी मैजिनेशन में बहुत सारी चीज़ हैं, मतलब एक कैतेरा बकेट लिस्ट, तो उसके बकेट लिस्ट में बहुत कुछ है, तो आपके पार्टनर को अब इस च पार्टनर को फेस करने पड़ रहे हैं, प्रॉपर्टी इशूस फेस करने पड़ रहे हो सकते हैं, ठीक है कि आप कहीं न कहीं आपके पार्टनर के पास जो भी प्रॉपर्टी थी, वह उन्होंने थर्ड पार्टी के नाम कर दी, या थर्ड पार्टी को दे दिये सारे आपके partner से इसके पास जा रहे हैं और आपके partner को देना पढ़ रहा है क्योंकि pressure बहुत जादा बन रहा है तो आप में से कई लोगों की ये story हो सकती है although जो आपके partner है वो बहुत कुछ ignore भी करते हैं छोड़ी छोड़ी बातों को ignore कर देते हैं उनको लगता है कि ठीक है अभी इतना छोटा छोटा क्या observe करें तो हो सकता है उन्होंने शुरू में छोड़ी छोड़ी बातों को ignore किया हो बट धीरे धीरे करके ये चीज़े expand होती जा रही है है ना so third party को दूर करना चाहते हैं अपने से अलग करना चाहते हैं और अब इसके साथ और नहीं रह सकते हैं बट यहां पर एक मुझे फियर भी दिखाई दे रहा है डर भी मुझे दिखाई दे रहा है गबराड भी मुझे दिखाई दे रही है कि कहीं ऐसा तो नहीं है कि आप अपनी life में आगे बढ़ चुक्यों अगर आप लोग reunion manifest कर रहे हैं तो comment box में जरूर लिखेगा reunion और अगर आप लोग karma manifest कर रहे हैं तो लिखेगा karma new partner manifest करते हैं तो जरूर लिखेगा new partner because यहाँ पर जो third party situation है ना वो बहुत बहुत लालची है बहुत जादा ही लालची है इसको अपना तो जो है वो है इसके पास औरों से भी इसको लूटना है दूसरे का भी इसको अपने कबजे में ही करना है so इस तरीके की यह जो लालच वाली जो इसका एक दिमाग है वो कहीं न कहीं आपके partner ने पढ़ना शुरू कर दिया है so जब भी आपके partner यह सोच रहे हैं यह उनको याद आता है past की बाते पुरानी बाते आपके साथ बिताए हुए दिन आपके साथ बिताए हुए पल जब यह पीछे पल अटके देखते है तो इनको यह हैसास हो जाता है कि इन्होंने जो भी decision लिया ठीक है आपको दिल दुखाने का third party situation में जाने का वो इनका सबसे बुरा और सबसे गलट decision हो गया है ना although बहुत चीजों में balance बनाके रखने की कोशिश कर रहे हैं काफी चीजों में compromise भी कर रहे हैं काफी चीजों में efforts भी डाल रहे हैं बट कि third party किसी भी effort को pass होने देनी रही है हाँ पर यह ज़रूर है कि धीरे धीरे करके आपके partner को चीजे समझ में आ रही है यह आ जाएंगी और वो धीरे धीरे slowly slowly इसको third party को cut करना शुरू कर देंगे मतलब अपनी life से निकालना शुरू कर देंगे ओके आप कुछ देख लेते हैं अब और क्या plans है क्या करते हुए दिखाई दे रहे हैं nine of sword the world strength lovers बहुत ही prominently यहाँ पर आगया है लियो सिंग राशी okay and बहुत ही prominently आया है जयमिनाई मिथुन राशी the judgment okay so क्या चाह रहे हैं देखो अब मुझ चुपाके रो रहे हैं बहुत परिशान भी हो रहे हैं तकलीफ में भी आ गए हैं है न बट यहाँ पर third party की मुझे हार भी होती हुई दिखाई दे रही है है न अब यह चाहते हैं आपकी तरफ आना यह चाहते हैं आपको protect करना यह चाहते हैं कि अब इसके आगे की जिंदगी आपके साथ अच्छे से गुजरे और यहाँ पर चाहते हैं कि आपस वही प्यार मिले जो पहले मिलता था ठीक है बहुत इनों ने struggle अपनी life में कर ली है अब यह चाहते हैं कि struggle खतम हो और इनको success मिले या फिर इनकी life में खुशियां आ जाएं वापस lot करके और वो कैसे आएंगी वो आपके through ही आएंगी ठीक है तो आपको वापस से एक second chance देना चाहते हैं वापस से आपको अपनी जिंदगी में लाना चाहते हैं वापस से चीज़े ठीक करना चाहते हैं जो चीजे इनोंने ही बिगाड़ी है इनोंने ही खराब की है रिष्टा इनोंने ही तोड़ा है बट अभी ये इस रिष्टे को एक second chance देने के बारे में सोच रहे हैं आप में से अगर कुछ लोग यहां पर है रियूनियन या second chance वाले तो जरूर लिखेगा reunion and second chance लेकिन अगर आप लोग उन में से नहीं हैं और आप अपनी life में आगे बढ़ चुके हैं अपनी life में आप नहीं चाहते हैं इस person को वापिस तो comment box में जरूर लिखेगा move on या फिर new partner है तो new partner okay because यहां पर चीज़े काफी change हो गई है okay so चलिए बहुत जल्द आपके साथ justice होने वाला है बहुत जल्द आपको नयाय मिलने वाला है जो भी problem का सामना आपको करना पड़ रहा है वो बहुत जल्द resolve होने वाली है ठीक है आपके partner कहीं ना कहीं एक वापसी के बारे connection वापस इनका मुझे बनता हुआ दिखाई जरूर दे रहा है वापस से वो sorry feel करना चाहते हैं आपके पास वापस आना चाहते हैं और जहां तक बात रही third party के साथ तो third party के साथ तो काफी कुछ issues चुरू हो चुके हैं दीरे दीरे करके यह खुद ही cut off होते चले जाएगी य और आपके साथ जरूर से जरूर एक reunion मुझे होता हुआ यहां पर दिखाई दे रहा है तो यही है इनका कर्मा जब कर्मा इनको भुगतना पड़ेगा तो चीजे definitely correction की तरफ जाती चली जाएगी तो उसको जब भी realize इनको होगा कि नहीं अब यह situation अब इनसे बदाश नहीं ह हो रही है तो बहुत जल्द यह चीजें यहां पर खतम हो जाएंगी ओके सो यह थे आज के card यह थी आज की reading I hope आपके साथ resonate की होगी अगर हां तो like जरूर कीजिए resonate की हो पसंद आई हो तो share जरूर कीजिए और अगर आप लोगों ने subscribe कर लिया है तो आप सभी लोगों का ब लागेगा की हां काफी share करते हैं ओके जो best sharers होगे आगे आने वाले वीडियो में कहीं ना कहीं हम नाम जरूर डिस्प्ले करेंगे आपका सो चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में तब तक के लिए धन्यवाद